एक बच्चा सड़क के किनारे रो रहा है, दूसरी ओर एक आदमी जिसे बहुत गहरी चोट लगी हुई है सड़क के किनारे तड़प रहा होता है। तभी सामने से एक आदमी आ रहा होता है जिसका नाम केवल होता है। केवल बहुत मायूस होता है। रास्ते में उसका ध्यान जाता है कि एक बच्चा रो रहा है और उसके साथ उस बच्चे का बाप भी है जो कुछ ही पल में मरने वाला है। केवल दौड़ता हुआ उस बच्चे के पास जाता है, उसे गोदी में उठाता है और फिर दौड़ता हुआ उस बच्चे के बाप के पास जाता है। केवल उस आदमी को कहता है, आप ठीक हो ना? आप रुकिए, मैं अभी डॉक्टर को बुलाता हूँ। केवल अपनी जेब से फ़ोन निकालता है और फ़ोन मिलाने वाला होता है कि तभी वो आदमी फ़ोन काटने को कहता है और कहता है, देखिए आप डॉक्टर को मत बुलाइए, आप बस मेरी बात सुनिए। केवल उस आदमी की पूरी बात सुनता है। वो आदमी कहता है, देखिए मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है, गाड़ी के नीचे मेरी पत्नी है और वो अब तक अपना दम तोड़ चुकी होगी, मैं भी कुछ ज़्यादा देर और नहीं जी पाऊंगा। ये मेरा बेटा है, क्या आप मेरे बेटे की परवरिश की जिम्मेदारी ले सकते हैं? केवल कहता है, देखिए आपको कुछ नहीं होगा। वो आदमी कहता है, आप मेरी बात समझने की कोशिश कीजिए। इतने में वो आदमी अपने बेटे के सर पर हाथ रखता है और उस बच्चे के सर पर जैसे ही हाथ रखता है उसका हाथ रखा रह जाता है और वो आदमी मर जाता है। फिर केवल उस बच्चे को लेकर हॉस्पिटल में आ जाता है। केवल उस बच्चे को जाकर अपनी पत्नी को देता है और उसे कहता है, लो गायत्री हमारा बच्चा। केवल की पत्नी गायत्री कहती है, अब आप भी मेरा मजाक बनाइए, मैं जानती हूँ मैं आपको औलाद का सुख नहीं दे सकती, तो अब आप भी मुझे ऐसे ही किसी का बच्चा दिखाकर परेशान करेंगे। केवल कहता है, अरे तुम मेरी बात तो सुनो, जब हमने हमारा बच्चा खोया था और डॉक्टर ने मुझे बताया था कि तुम कभी माँ नहीं बन सकती, तब मैंने सारी उम्मीद छोड़ दी थी और मैं परेशान होकर शेरा वाली माँ के मंदिर गया था। मैंने माँ के दरबार पर गुहार लगाई कि माँ मुझे भी बाप बनने का सुख दो, और जैसे ही मैं माँ के मंदिर से आ रहा था रास्ते में मुझे एक बच्चा रोता हुआ मिला। फिर वो आगे की सारी कहानी गायत्री को बताता है, जो भी उसकी उस आदमी के साथ बात हुई थी। फिर केवल गायत्री से कहता है, गायत्री शेरा वाली माँ ने हमारी गोद भरी है और ये माँ का आशीर्वाद है। फिर केवल उस बच्चे को गोद में उठाता है और उसे थोड़ा सा ऊपर उठाकर कहता है, आज से इस लड़के का नाम होगा वेद। अगला सीन दिखाया जाता है जब वो आठ साल का होता है। उस समय वो फुटबॉल खेल रहा होता है और खेलते खेलते वेद गिर जाता है और उसे चोट लगती है। वो जोर से चिल्लाता है, माँ! तभी गायत्री भागी भागी आती है और वेद को देखकर घबरा जाती है। गायत्री वेद को कहती है, गुड्डू क्या हुआ? वेद रोने लगता है, रोते रोते कहता है, माँ चोट लग गई। गायत्री वेद को गले से लगाती है, तभी वहां पर केवल आ जाता है। केवल वेद को उठाता है और फिर घर के अंदर ले जाता है। गायत्री वेद के लिए हल्दी वाला दूध बनाती है। केवल वेद की चोट पर दवाई लगाने लगता है, तभी वेद केवल को बोलता है कि पापा मैं दवाई नहीं लगवाऊंगा।
तब केवल कहता है, बेटा ऐसे चोट थोड़ा ना ठीक होगी, दवाई तो लगवानी पड़ेगी। वेद कहता है, पापा मैं दवाई तभी लगवाऊंगा अगर आप मुझे हवाई जहाज लेकर देंगे। तब केवल कहता है, ठीक है। वेद कहता है, मैं तुम्हारे लिए एक बढ़िया सा हेलीकॉप्टर लाकर दूंगा। फिर केवल वेद को दवाई लगाता है। दोस्तों आपको क्या लगता है क्या होगा इस कहानी के आगे? Let us know in the comment section. और कुछ ऐसे ही कहानी हो सकती है फिल्म mr India 2 की।